जे इन साथियूं ममरोज कुमार स्वागता आपका आपने यूटूब चैनल इस्टेड जोग लिटेर में दोस्तों हमारी चंद रहे तरह आजस्तान कल्चर में राजस्तान के पर्मु ग्लॉग देवता पर्मु ग्लॉग देवता हमने 5 पिरू के बारे में और ये देजा जी है उनके बारे में तो चलिए आम एक एक ग्लाजस्तान के पर्मु ग्लॉग देव नाराण जी कौन से लोग देवता देव नाराण जी के गियत आप लगवक सुनते रहते हो देव नाराण जी गूर्जरू के क्या है अराज्य देव गोजरू के अराज जी ठीक है जानक ने गोजरू के अराज देव नाराण जी ठीक है आके देगे किनके अवतार मना जाता है इने बगवान विस्नू के अवतार पुष्रूंत theor राम दिलो ची को किन पार अमना जाता है वर्गाणि घॉल्वा की खुल्वा देंगे में इसके बारा पको लगद क्र देव लारेल को या которых लंस राते मारेवे पिलवाड़ा में हब इश् Meanwhile अजमीर अधिक ठीगि है कि ना पिल वाड़ा इंस ने आए तो आधिरा इस किस्वस का कलर दर कैसे है लिला कि अबर गई है झाले रिखे पिछर क्या लगेए पिंपल के। इसके बगवान वीश्णू की आगा देखे इसमें क्या पहिए इन्टे इंटे बढ़िए इसका अजिने 27 इतनी बात याद रखनो लगबग देवनारण जी बार में आज से कम्प्लिट बाते हो जाएगी देखिए बस दा कहां से रिए गोटा द्रावत पीलवाड़ा से देवमाली व्यावर अजमेर के लिए तो देंगे जनम का हुआ था देवनारण जी का गोटा द्रावत पीलव होँएव ताव है हुआ था घृटा धर घृटा फबार ढले जिनके लिए लिए नानाम क्या है? लिए लिल म से चाहे आर जी अश्टा इसहां कहां कहा है उध्यपूर का तो मूलनाम क्या था नुद्थे इंगे विशनुू से घृओंय की उतार पीकुल के पत्तेथ पत्टनें करतेसे क्या होगा या पिंपल ले मित तो बल ने जाथ के जाते है इंट की पूझा की जाती तो देगह specialize प्रभाइब याद कर लिए बस कहां से जारी गोटा दड़ाव से देव माली ब्यावर के लिए वह तक्रण देव माली ब्यावर अजनेर में क्या बनी विए समाधी बनी विए बारे में आगे देखते हैं कि आगे देखिए कि पर्मूप मंदिर कांपे कांपे एक तुम नभी बाद की थी गोटा दडावत जो कहांपे बीजवाड़ा में खाली नदी के किनारे कांपे बनावा है खाली नदी के किनारे बीजवाड़ा में ठीक है दूसरे बात करते हैं देव माली जो कहांपे अजमेर में यहां प्रक्यायन की समाद्धी एक इनका पर्मूप मंदिर देव दाम पुरिया जो कहांपे बनावा है निवाई टोंक में ठीक एक इनका मंदिर देव दूंगरी जो कहांपे चित्तोरगड में अधिक एक इनका मंदिर है नगला जार्च है जो कहांते हैं भरतपुर में तो पर्मूंदिर कहां पर कहांपे गउटा दलंग भीडवाडा खाली नंदिगे चिनारे दूस्राइव माली जमेर में जापर इनके समाधि वनिए इस रहत देव दाम पुरिया निवाई टोंक मे जोता है देव दूंगरी चितोडगड में पांसवाय नंगला जाज बरतपुर में ठीक है यह हो गए इनके प्रमुख मंदिर अब देखिए देवनाराई जी की फड़ देवनाराई जी की फड़ बांजी जाती है किनके द्वारा गुजर जाती के बोकु द्वारा बॉकु द्वारा ठीक है वधियंतर कौन सा होता है वधियंतर होता है जहरतर कोनश से बांज ओल स्सक्राइब करें? जम्तトर इसम्त तलमें जल्ंतर वधियंतर llamado में वधियंतर का ठीक है और देखिये ची helping very सबसे लंबी और सबसे चोटी पड़ी पड़ी आजिसे हम बोलते हैं पड़ कोण से लोग देवनारायन जीगी ठीक है जान रखना पड़ कौन से जाती के वह पेगा जाती के वह पूद्धारा वाद्य अंत्र कौन सा जनतर उन्नीस उपराण में पास रुपेगा टिकर जारी किया तो और सब से बड़ी वा स्वाटी पड़ कौन से लोग देवना पारायन जी ठीक है कि एक इनके उपर फिल्म मनी थी देवना रायन इंपर फिल्म मनी थी जिसमें इनकी बोंबी का किस्न निकाहिती नातु सिंग गोजणरे लें पूर्ण पूर्ण को जाने तो तो ने निपाइटी नातु सिंग तो जनने ठीक नोश्थ हूं यह ओंगे अप्मारे बारे में कम्प्लीटि बार अब बात के लेक्स लॉग डेलता है अब हम लेते हैं लो जी लो जी देखिए बार वार में छेड़ चाड़ के लोग देवता के लिमा परशी चेड़ चाड़ के लोग देवता कौन से हैं इलो जी ठीक है इलो जी कि स्वारी परशाथ्य आज में सुष्ण वार्ट में परशिद हैं इसके लाव पूचर्ण कांगी परसिद्ध है बाढ़ में गिसी अगता हैं इसके लाव की दोड़ू कर दो देवलबापी का का की परसीद है अजमेरगी ठीक है दूले के वेस में पितती है कि आपको पूछने दूले के वेस में कौन से लोग दो ता कौन से इल्लो जी एपको ने संत कौन से ते रजब जी ठीक है पूछने तो जा रहे हैं इल्लो जी के बारे में मारवार चाड़ के रूप में कौन से लोग दो परसीद है तो कौन से इल्लो जी इल्लो जी इनका जनम मुआता श्यालोद ला शिक्कर में कहां को आता है श्यालोद ला शिक्कर में में लकब बढ़ता है राम नौमी के दिन ठीक है इनकी मूर्ति नहीं होती है जबकि लकड़ी का तौरन होता है लकड़ी का तौरन होता है ठीक है और उनके चड़े जाते हैं कि इस्टी गोड़े-चड़ी जाते हैं तौर जोंकल लकड़ा मता श्यालों लोगरी का पासते लिए परशिदे जटे जाते हैं और जिगाओं जालो और गें इन्हें का जाता है बरसाथ के लोग बरसाथ के लिए उता है बरसाथ के लोग बरसाथ के लोग बारे में पुझा की जाती है वाम यह होगी ठीक है तो यह होगी इन्हों जीओ लेखते हैं कि अगें मात करते हैं चाल नमर पर वीर भी गल्ड़ी तो इस प्रक्राइब दीकाजी इकाजी का जनवाथा इडीकाउंट पिताजी का नाम क्या था राव बोहन माता का नाम क्या था सुल्थानी जनुम कहा वाता है रीडी गाउं पिकानेर में जाक कड़ जाती के राजेजियों या कुल देटा और गाईयों करक्सा करते हुए बीर गती को प्राप देंगी बीर की गजी पिता का नाम क्या था राउ माता का नाम क्या था सुल्थानी जाक कर जाती के लोग कुल देह फाए घंन गाईयों मन्दि क्राम प्राप के बारे में नेक्स देखते हैं हरी राम बबा, इनका जनम होगा था जोरडा, मंदि कहां पे बना हुआ है इनका, जोरडा कहां है, जुकां पे नागोर में, कहां पे नागोर में, पिता का नाम जा है, राम नाराएं, माता का नाम चंदनी, गुरू का नाम गुरा, ठीक है, राम बबा, इनके मंदिर में मूर्थी नहीं होती है, जब कि सरव की पूरडा की जाती है, चरव की पूजा, तो जान रखना, अगर किस वयक्ति को सरफ का जाता है, जो कोनि से लोग में पूजा की जाते है, राम बागी। मंदी काम बना है जोड़ा गाउं नगोर में और सरफ की पुद्धा की जाती पिता का नाम था राम नारेजी बाता का नाम था चंद नहीं और भुड़ा का नाम क्या था फुरा ठीक है दोस्तों अब यह हो गया मारे राजिस्तान की चार-पांथ प्रभू टोड़ता थे यह वीडियो और अप्लोड करें जिसमें चार-पांगों को और बच्चे जैसे तली नाजी मली नाजी ठीक है उनके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को करेंड़ा शेयर गना ठीक है जाइन जावार